एनटीपीसी ने किया दो करोड़ के डिविडेंड का भुगतान, जानिए डिटेल। एनटीपीसी ने एक बयान में कहा है कि उसने वित्तीय वर्ष 2023 से 24 के लिए 23 नवंबर 2023 को दो करोड़ रुपए का पहला अंतरिम डिविडेंड जारी किया। यह कंपनी की paid up equity share capital का बाईस दशमलव पाँच शून्य फीसदी है। कंपनी ने दूसरी तिमाही के नतीजों का साथ दो दशमलव दो पाँच रुपये प्रति शेयर का अंतरिम डिविडेंड देने का ऐलान किया था। पब्लिक सेक्टर की बिजली कंपनी एनटीपीसी ने आज गुरुवार को कहा कि उसने वित्त वर्ष 2023 से 24 के लिए दो करोड़ रुपए के पहले अंतरिम डिविडेंड का भुगतान किया है। कंपनी ने एक बयान में कहा है कि एनटीपीसी लिमिटेड ने वित्तीय वर्ष 2023 से 24 के लिए 23 नवंबर 2023 को दो करोड़ रुपए का पहला अंतरिम डिविडेंड जारी किया। यह कंपनी की paid up equity share capital का बाईस दशमलव पाँच शून्य फीसदी है। कंपनी ने दूसरी तिमाही के नतीजों का साथ दो दशमलव दो पाँच रुपये प्रति शेयर का अंतरिम डिविडेंड देने का ऐलान किया था। आज 23 नवंबर को कंपनी के शेयर शून्य दशमलव चार पाँच फीसदी गिरकर दो सौ बावन दशमलव पाँच शून्य रुपये के भाव पर बंद हुए हैं। कंपनी का बयान के अनुसार यह लगातार इकतीसवां वर्ष है जब एनटीपीसी लिमिटेड ने डिविडेंड का भुगतान किया है। कंपनी अपने निवेशकों को लगातार रिटर्न प्रोवाइड करने की कोशिश में है। इसमें कहा गया है कि भारतीय एनर्जी सेक्टर में एक प्रमुख कंपनी के रूप में एनटीपीसी लिमिटेड अपनी स्ट्रेटेजिक इनिशिएटिव और मजबूत फाइनेंशियल परफॉर्मेंस के माध्यम से एक्सीलेंस, सस्टेनेबल ग्रोथ और शेयर होल्डर सेटिस्फैक्शन को आगे बढ़ा रही है। कैसे रहे तिमाह नतीजे? एनटीपीसी लिमिटेड ने मौजूदा वित्त वर्ष की जुलाई से सितंबर तिमाही में मुनाफा दर्ज किया है, लेकिन आय में गिरावट आई है। दूसरी तिमाही में मुनाफा बढ़कर तीन हजार आठ सौ पचासी करोड़ रुपए हो गया है, जबकि एक साल पहले इस तिमाही में कंपनी का मुनाफा तीन हजार तीन सौ इकतीस करोड़ रुपए पर था। कंपनी के मुनाफे में यह बढ़ोतरी सोलह दशमलव छह तीन फीसदी की है। कंपनी की आय की बात करें तो यह सालाना इकतालीस हजार पंद्रह करोड़ रुपए से घटकर चालीस हजार आठ सौ पचहत्तर दशमलव तीन करोड़ रुपए पर आ गई है। सितंबर तिमाही में कंपनी ने दस हजार पाँच सौ सैंतीस करोड़ रुपए का एबिटडा दर्ज किया है। एक साल पहले इस तिमाही में नौ हजार एक सौ पैंतीस करोड़ रुपए पर था। कंपनी के मार्जिन की बात करें तो यह सालाना तेईस दशमलव एक फीसदी से बढ़कर पच्चीस दशमलव आठ फीसदी पर आ गया है।